आज से 128 साल पहले यानी 1883 को शिकागु में स्वामी विवेका नन्द ने अपने भाशन से पूरे विश्व को धर्म का मर्म समझाया था इसी के साथ ही उन्होंने समाज में फैली धार्मिक और नसलिय भेदभाव का भी कड़ा विरोत किया था लेकिन एक बार फिर से समाज में इन बुराईयों ने जोर पकड़ लिया है जिसे देखते हुए 12 जनवरी को दिल्ली में एक विश्व धर्म समबाद आयोजित किया गया जिसमें हिंदू, सिक, इसलाम, यहूदी और बहाई सभी धर्मों के लोगों ने शामिल होकर इस विशय पर अपने विचार रखे तो आईए सुनते हैं कि दिल्ली में इखटा हुए धर्म गुरुओं ने भारत और विश्व को क्या संदेश दिया जहां तक संबाद का जिक्र है जब संबाद की बात होती है तो अने प्रेशन मन में यो ही उठते हैं कि वह संबाद क्या विवाद है उसके लिए संबाद कर रहे हैं लेकिन इस प्रेशन का उपतर बहुत विश्वतार में हमारे आज के संबाद की तौर पर के टोर पर के संबाद की प्राचिन परंपरा है जीवन के हर प्रश्ण का उत्तर पाने के लिए हमने हमेशा से भारतो developments में संबात का ही साहरा लिया है और जुकि धर्म हमारे जीवन का आधार है, धर्म हम सब के बीच में के कैसी करी हैं जिससे हर मनुष्य जुड़ा हुआ है इसलिए धर्म पर भी सतत संबाद करना हमारी पुरादन परंपरा का हिसा रहा है लेकिन नव जागरण की समय का ही अगर जिक्र करें तो उसी धर्म संबाद की परंपरा का हिसा है जिससे 130 वर्ष पहले भारत के भगवाधारी सन्यासी स्वामी विवी कानन ने भारत से साथ समंदर तोर अमेरिका के अंजाने लोगों को भी अपना भाई अपनी बहन बताते हुए कहा था और ये शुरुवात की थी जी स्वामी विवी कानन जी ने कहा था कि I am proud to belong to a religion which has taught the world both tolerance and universal acceptance We believe not only in universal toleration but we accept all religions as true तो मुझे लगता है कि जिस तर असे स्वामी जी ने अपने सनातन हिंदू धर्म और उसके विश्व बंदुतु के सिंधानतों में अपना जो अखंड विश्वास विश्वास करते हुए उसे दोहराते हुए भी विश्व के जो तमाम धर्म है उनके मूल रूपों के प्रत जरूरत है बच्चे स्वर्ष की अवस्था में नरेंद्र निपकियो अवस्था पहल लिया था तर पश्चात उन्होंने पैदल ही पूरे भारत वर्ष की यात्रा की सनर्थारस उदिरान्द्य अमेरिका के शिकागों में विश्व धन परिशिद हो रही थी स्वामी विविकानंद जी अब इसमें भारत की प्रतिनधी की रूप में संपून भारत और सनातन धरूंका प्रतने दित्व कर रहे थी तब यॉड़ब और अमेरिका की लोग उससे में वराधीन भारतवासियों को बहुत ही इंद्रश्टी से देखते थे वहां की लोगोंने बहुत प्रयत्न किया कि स्वामी विवी का नत को सर्वत हम परिशद में बोलने काबल समय ही ना मिले पर उन्तों एक अमेरिकन प्रोफेसर के प्रयास से उन्हीं थोड़ा समय बिदा और फिर उनकी विचारों को सुनकर सभी विद्वान चकित हो गए शीजरी प्रिक्तीव प्रयार्वान प्राव बिदा आरवाव प्राया स्वाव प्राव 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 ग्राव थे खाम बजीया जाया है फिर तो अमेरिका में उनका बहुत स्वागत हुआ वहाँ इनके भक्तों का एक बढ़ा समुदाय हो गया तीन वर्ष तक वे अमेरिका में रहे और वहाँ की लोगों को भारती तत्व ज्यान की अध्भुत जियोती प्रदान करते रहे अध्यात्म विद्या और भारती दर्शन की बिना विश्व अनाथ हो जाएगा ये स्वामी विवीका अनंद जी का तुरण विश्वास था अमेरिका में उन्होंने रामकृष्ण मिश्ट की अनिक शाखाय स्थाबत की अधेक अमेरिकन विद्वानों ने उनका शिश्यक्त रहर किया चार जुलाई से 1902 को उन्होंने देह त्याग किया वे सदा अपने को गरीबों का सेवत कहते थे भारत की गौरफ को देश बेशांतरों में उच्छोल करने का उन्होंने सदा प्रयत न किया स्वामी विविकानन्द ने सवा सो साल पहले दुनिया के लोगों खास दोर पर धर्म की बात करने वालों से जो उमीद लगाई थी क्या वो अब तक पूरी हो सकी है इस सवाल का जवाब तलाश ने और उन अधूरी उमीदों को पूरा करने की कोशिश है स्वामी विविकानन्द की पृति हमारी सची सुधा की कस्वत्ती है इसलाम को सर मांते हैं लेकिन अल्ला ताला की कोई नहीं मांता है। आज इसाई को समी मांते हैं लेकिन इसु की कोई नहीं मांता है। सब अपनी मनवाते हैं। इस कारण से संपूर्ण ब्रह्माण्ड के अंदर या समस्या प्यदा हो गई है। मेत्रिता जिसको जेहन दर्शन के अंदर खा गया के खामे वी सब्व जिवे, सब्वे जीवा खमन्तु में मित्टि में सब भुए शुवेरा मजजनक यह नहीं, मेरा किसी व्यक्ती से किसी जीव मात्र के प्रती क्या है वैर नहीं है, प्रेम है करुणा है मैत्रिय आहिंसा जिसको कहा गया और यही विवेका नंजी ने भाईयों और बेहनों कह करके वसुधेव वसु कुटुम्बकव की भावना को व्यापक बनाया आज यहां हम बैटे हैं इसी का नाम तो भारत है आज यहां सारे धर्म इखटे होके एक दूस से की इज़त करते हैं यही तो भारत है तो हमें अपने भारत को मश्बूत करना है भारतयाता को मश्बूत करना है आज जिस्वामी विवेका नंजी के जो गुरू जी थे उनका नाम था स्वामी राम किष्ण प्रमहज जी आपने पढ़ा होगा मैंने भी कलकत्ता में गया उन्होंने मजिद का निर्मान किया और वो मज़ित में जाकर इबादत करते थे फोल भी मेद why we cầnनजी को अगर आप पढ़ेंगे इस सभी धर्मों के साथ का सभी धरूं का तरशमान था मस्जिदों में जाते थे अक्सर और समझते थे तो मैं आज इस मौके पे यही कहना चाहता हूँ कि स्वामी विवेकर नंजी का जो हमने आज यही संकल्ब ले कि हम सब के साथ चले और चुकि उनकी दृष्टी यही धरम जो भारत और भारतियता की थी वसुदेव कुटम बकम वसुदेव कुटम बकम कब होगा वसुदेव कुटम कब तभी होगा जब हम सब एक होकर पूरी दुनिया के अंदर अपनी पहचान भारत और भारतियता की बनाएंगे तो मुझे लगता है कि आज ये वक्त जरुद आ गया है आज 2021 है नवीन भारत और उत्तम भारत का संकल्प लेकर भारत को विश्गुरू बनाएंगे आज हमें इसी तरह से सोच लेके उठेंगे और सब का इज़त करेंगे सम्मान करेंगे संसार में कि जब से ये दुनिया बनी है और जब तक ये दुनिया रहेगी एक चीज की अवश्यक्ता सदावनी रहेगी और वो अवश्यक्ता है धर्म की क्योंकि धर्म के बिना सत्ता की अस्तित्तु की पहचान ही मिट जाती है अगनी का धर्म जलाना है बरफ का धर्म ठंडग देना है दिये का सूर्य का धर्म प्रकाश देना है हवा का धर्म प्राण वायू देना है धर्ती का धर्म जीवन देना है अकाश का धर्म व्यापकता देना है ये ये चीजे इन चीजों से चली जाएं तो आग आग ना रह करके राख बन जाए पानी जलाने लग जाए पानी शितलता की आगोस वाला ना रह करके अगनी का गोला बन जाए और धर्ती ने कुछ और बन जाए या आकास की कुछ और बन जाए और आधारम के कुंड में जो चलांग लग जाएगा वो बुजे वेतिये यह तरह हो जाएगा जलता हुआ दिया हजार को जलाता है और हजार बुजे वेतिये एक दिये को नहीं जला सकते हैं विशिदानन जी माराज ने का जैसे परमेश्वर ने परकास के लिए एक सूरिया बनाया है, प्यास मिटाने के लिए एक पानी है, सांस लेने के लिए एक हवा है, रहने के लिए एक धर्ती है, तो सब कुछ तो एक है, तो धरम भी तो एक ही है, तो बोलाओ ऐसा कौन सा धरम ह इसको सारा संसार माने आप कोई वेद के मंतर के अधार पे उसकी कव याठ्या लिख माएं तो लिखने वाले मौनियर विलियम थे बताने वाले महर्शी दानन जी माराज थे तो बोलते हैं सुनना चाहते हो कोई भी विरोधी नहीं हो सकता है इस धारम का क्या सत्या अनुकूल न्याय अनुकूल पक्सपात रहित आचन का नाम धार्म है अपने को जो बात अच्छी ना लगे वह दूसरे के लिए कभी व्यावर में ना लानी दो अनुकू अधास आज यूड लाइक तो बीड़न विद्यू आपको दूसरे को द्वारा अपमानी तो अना पुरा लगते हैं तो आपके हाथ दूसरे को अपमानी तो नचाहा कैसे लगेगा आपको अपनी माँ बेटी ये दूसरे के मुखसे सथ बहुत बुरे लगते हैं तो दूसरे की महन बेटी के लिए आपके मुखसे के लिए मिखसने के सब्सक्राइब ये तो नहीं है सकता विश्रिय विश्टव अनजे माराज को बाक्त कर दो धार्म किसका है हम सब कौन है? इंसान, इंसानों में आग में से जलाने का गुम निकल जाए, तो राख है, इंसानों में से इंसानियत निकल जाए, तो मुर्दा है, मुर्दा है, मुर्दा है, मुर्दा है, इंसान में इंसानियत होनी चाहिए, इंसानियत क्या है, अरे सबसे प्रक्व है, कई वार मेरे गु मनुष्य क्या प्रिक्षा होती है, मैंने का, सबसे पहले दो मनुष्य की प्रिक्षा पास करने पड़ती है, जो मनुष्य नहीं, वो इंजिनियर भी नहीं, जो मनुष्य नहीं, वो डाक्टर भी नहीं, जो मनुष्य नहीं, वो इक्राव नहीं, जो मनुष्य नहीं, वो आध यह तो पद्वी है एक पद्वी के हटने पे यह पद्वियां बेका रहे हैं क्या है वह पद्वी और मनुश्य भी अख्या क्या है महाराज कहते हैं मनुश्य है उसी को कहना किसको मनुश्य है उसी को कहना जो अन्यों के लाभ हानी सुख दुख मान अबमान को आत्मवत समझे जब दूसरे के दुख को अपना दुख, दूसरे की हानी को अपनी हानी, और दूसरे के मान अपमान को अपना मान अपमान समझेगा, फिर इस संसार में कहीं भी जगडा, कहीं भी वै, कहीं भी संकट, कहीं भी लडाई, कहीं भी युद्ध नहीं होगा, अरे दुनिया ने हमें दुनिया ने हमें दिखाने के लिए अपना जोड और पुर्मानों मिजाईले और पुर्मानों मिजाईलों का युद्ध दिया हमने सारी दुनिया को वीपस्चने अध्राम शिखाने वाला और शांती का निदेश देने वाला महातुमा बुद्ध दिया फे भारत की देन भारत के निशी हिमाल्या परवत पर बैठे होते हैं दुनिया एक संदेश लेने आती है किसका मानवता कभी भी ये में कहा कि हम आपको कुछोर सिभन नहीं मानव को मानवता सिखा दो दानवता हार जाएगी मानवता से मानवता निकाल दो तो दानवता जीत जाएगी हमने मानवता सिखाने है दानवता को हराना है यही हमसद का लक्षय है यही उदेश्य है इस समबाद में सारे धर्म गुरुओं का यही कहना है कि धर्म ग्रंथों की बात तो सब करते हैं लेकिन उन पर अमल कुछ ही लोग करते हैं जैसे कि हम सब जानते हैं कि सभी धर्म एक्ता भाईचारा और शांती का संदेश देते हैं ऐसे में किसी भी धर्म पर टिपपणी करना और नसलिय भेदभाव फैलाना समाज को कमजोर करने जैसा है और इनी बुराईयों को समाज से हटाने और धर्म से लोगों को जोडने के लिए इस समारों का आयोजन किया गया